मेरे चैनल पर आपका स्वागत है शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी आज की रेसिपी बहुत ही अच्छी टेस्टी बनी है सबसे पहले पैन को लो फ्लेम पर रख देंगे और उसमें डाल देंगे एक गोल गेहुका आटा वीट आटा और उसे हम करेंगे ड्राइ रोस्ट पहले हमें घी नहीं डालना है एक मिनिट में उसकी नमी हटानी है पहले हमें एक मिनिट के बाद हम क्या करेंगे उसमें दो चमच गी डाल देंगे देशी गी लिया है मैंने यहाँ पर और फिर हमें उसे सेखते रहना है इतना रोस्ट करना है कि उसका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए कच्छा आटा बिल्कुल भी नहीं टेस्टी लगता है उसकी अब हमारा आटा गोल्डन ब्राउन हो गया है तो हम इसको ट्रांसफर कर देंगे एक बोल में और इसी पैन में हम कर देंगे अपने आगे की तयारी यह देखिए अब हम लेंगे इसमें दो बोल मिल्क दूद लिया है फुल फैट मिल्क लिया है मैंने यहाँ पर इसे मिल्क पाउडर अगर आपके बास में मिल्क पाउडर अवेलेबल नहीं है तो आप एक बोल दूद ज्यादा ले लिजे और से थोड़ा ज्यादा डियूस करने में टाइम दीजिएगा मिल्क पाउडर डालने से बहुत फटा-फट रिड्यूस हो जाएगा हमारा दूद इस इस तरह से डालना है कि पहले हम आधा डाल दें और फिर बापस से आधा डाल दें तो हमें हिलाने में एजी रहेगा आप चाहें तो फ्लेम को आफ करके भी हिला के फिर से फ्लेम अन कर सकते हैं उससे आपको इजी रहेगा अगर आपको प्रैक्टिस नहीं है ज्यादा इस प्रैक्टिस है इसलिए मैं ऐसे आपको बता रहे हूं गैस की फ्लेम ओन रखके तो मैंने पूरा बोल मिल्क पाउडर डाल दिया है यहां अब हमें इसे हिलाते रहना है और डुड्यूस करना है अब हम इसमें डाल देंगे इलाइची पाउडर इलाइची पाउडर ऑप्शनल है अगर आप कोई पास में अवेलेबल है इजी ली तो आप टाल सकते हैं नहीं है तो स्किप कर दीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तेस्क तो आने ही वाला है रैसे भी देखिए हमारा दूत काफी रिड्यूस हो चुका है एकदम रब्डी जैसा हो गया है अब हमें इसे नीचे लेना है फ्लेव से और इसे थोड़ा सा थंड़ा होने देना है इसे हमें फ्रिज में नहीं रखना है बस रूम टेंपरिचर पर आने देना है अब हम इसमें डाल देंगे अपना रोस्ट किया हुआ आटा आटा भी ठंडा है और ये भी थोड़ा नॉर्मल ठंडा हो चुका है तो हमें हिलाने में इजी रहेगा इसे पहले हम इसे अच्छे से हिला देंगे इसमें हमें गट्थे बिलकुल भी नहीं रहने देनें तभी हमारीGen क Ηमाय अच्छे से मिक्स हो गया है और हम इसे ट्रांसफसर कर देंगे दूसरे बरतन में और इसी पैन में हम लेंगे ऐक बोल शकर और एक बोल पानी अब फ्लेम को आउन कर देंगे और फिर हम इसे थोड़ा थोड़ा बीच बीच में हिलाते हिलाते इसकी चाशनी बना देंगे यह देखिए चाशनी अच्छे से बनानी है हमें हमें बीच बीच में हिलते रहना है जब बबल रखेंगे तो हमें पता चलेगा कि हमाई चाशनी बने को रेड़ी हो रही है अब आप चाएं तो इसमें केसर डाली या फूब कलर भी डाल सकतें। मैंने केसर भिगो के रखी थी पानी में तो कलर बहुत अच्छा आया है यहां मैं आपको चाशनी डाल के बता रही हूं इससे तो आप देख लीजे कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए फिर हमें ये मिक्सचर अपना रेडी जो हमने किया था वो डाल देना है और इसे अच्छे से हिला देना है लो फ्लेम पर अगर आपसे नहीं जमता है लो फ्लेम पर 30 seconds के लिए गैस पर ही रहने देंगे और हिलाते रहेंगे उसके बाद हमें इसे नीचे रख देना है और थोड़ा सा थंडा होने देना है थंडा होने के लिए हम किसी वर्तन में भी निकाल सकते हैं तो जल्दी थंडा हो जाएगा ये देखे हमारा मिक्चर रेडी हो चुका है तो अच्छे से छोड़ दिया है इसने अब हम इसे ले लेंगे नीचे और नीचे लेने के बाद भी हमें इसे थोड़ा सा हिलाना होगा ने तो नीचे पैन की हीट से नीचे का मिक्स्चर जो है वो ज्यादा करक हो जाएगा अब हमने इसे थाली में ट्रांसफर कर दिया ह ठंडा होने पर हम इसके पेड़े बनाएंगे तो शेप आप अपने मन के इसाब से बना सकते हैं मैं यहाँ पर डिजाइन बना रही हूँ सिंपल सी एक फोर्क लेके यह देखिए आप चाहें तो किसी और चीट से भी डिजाइन बना सकते हैं तो कैसी लगी आपको मेरी आज की रेसीपी अगर अच्छी लगी है तो एक बार आप जरूर ट्राइ कीजिए गाई रेसीपी बहुत ही टीस्टी लगती है थैंक्स फॉर वाचिंग